विपक्ष सुद्रूप से उनको मतिभर्म हो गया है अब लोग शुरूसी कह रहे थे जना आदेश का सम्मान आपको खरना पड़ेगा जनता जिस प्रकार से मोदी के पच्छ मैं मतदान किया कि आपने चुनाओ किया और अच्छे लोगों का चुनाओ किया जिसका प्रणाम सुरूप है का आज इस प्रकार से पूरे देश में मोदी की नित्रत में सरकार बनने के लिए जा रही है विपक्ष अभी तक रोना रो रहा था कि बीजेपी नहीं आ रही है मोदी को भगा दो राम कालपनिक है राम मंदर तोड़ देना है क्या क्या ये लोग कहते थे चिकिसा सिक्षा रोजी रोजगार पर वार्ता ही नहीं करते थे राम मंदर वेकार है तो जिसने कहा राम मंदर वेकार आज वो भेकार जनता चिकिसा सिक्षा रोजी रोजगार सनात्म धर्म संस्कृति हिंदु हिंदुत के साथ आगे बढ़ा ही थी आगे बढ़ी मोदी जी की सरकार बन रहे है अहां हम लोग तो सुरूस का रहे थे विपक्ची ही तो चिला रहा था विपक्च का रहा था कुछ तो समझों जनता ने उनके उपर करपा किया क्योंकि विपक्च जिस परकार से सनातन क्रोना है डेगू है मलीरिया है राममंदिर विकार है राममंदिर तोडना चाहिए अलप संख्यों को आरक्षन देना चाहिए एस सारे भाव को सनातरी समझ कर भारत में रहने वाले जितने भी मतदाता थे सारे मतदाताओं ने एक सुत्र से मोधी जी को अपना नेता माना और मोधी जी को कमल का बटम दबाकर और आशिरवात दिया मुझको लगता है कि अब भारत उस बैभव पर पहुचेगा जो पहले हुआ करता था सनातर सनातर संस्कृत हिंदू हिंदु को लेकर डवलप्मेंट विकास को लेकर जिस प्रकार से भारत वर रही है मोधी जी के नित्रोट में विपक्ची खतम है विपक्ची धारासाही है विपक्ची मुद्दा वहीन था मिपक्ची के पास कोई मुद्दे नहीं थे विपक्ची सिर्फ सनातन को टार्गेट करता था इसके नावते हिंदू जन्मानस ने विपक्ची को टार्गेट किया और विपक्ची समाप्त हो गई हम लोग तो का रहे थे कि उत्तर पदेज में 70 सीट पा रहे हैं एक जिट पूल से 44 सीट दिखा रहे हैं सुरू से का रहे थे हमने कुछ सीटे दे दी थी वो भी सीट देने के लिए तयारने दस्ती में सस्ती हम लोग ले रहे थे लेकिन यहाँ लोग तंतर के महा उस्व में जन्ता को अधिकार है अपना मतदान करने का और अपने तरीके से नेता का चुनाओ करने का मुझको लगता है जिन जिन लोगों ने विवक्ष को ओड़ दिया उन्होंने भगवान राम को अपनाया नहीं उन्होंने भगवान राम का दिरसकार किया और उनको मनन करना पड़ेगा कि किसने राष्ट के लिए किसने सनातन के लिए किसने संस्कृति के लिए कार किया है उसको मतदान करना चाहिए था लेकिन आपने विपक्ष को कहीं कहीं आपने मत अपना प्रदान किया यह अच्छी बात है लेकिन आपको पुना में निवेदन करूँगा कि चलिए विकास में आप सहयोग किये कोई दि फख्य सुरू से विबख्य लगा हुआ था कि मोदी जी को खतम कर देना है मोदी जी को निपटा देना है वीजेपी के गोवर्मेंट नहीं बन रहा है हम लोग सुरू से का रहे थे इस बार 400 पार के साथ पुना मोदी जी के सरकार बन रही है भारत रामराजी के और बर रहा है इसी को कहते है रामराज की परिकल्पना आप देखे जिस प्रकार से मोदेजी प्रचंड वहमस से 400 पार करते हुए चुनाव जीतने जा रहा है मुझको लगता है भारत हिंदू राष्ट के और भारत सनातम राष्ट के और और एध्यातो जाकी है मतुरा कासी बाकी है और तो और भारत में रोहेंगे अब बंग्लादेशी को बाहर करके और भारत को सुध्ध राष्ट बनाना है और कृष्ण जर्म भूमी और बावविश रात का मंदिर का निर्मान करना है इसके साथ भरत आगे बढ़ा है